हे अंबेरानी जो हमारी वीडियो देख रहे हैं उनके घर में सदैव अपना स्थान बनाए रखना उनकी जोली खुशियों से भर देना जै मातादी दोस्तों दो हजार चौबीस में इस बार माता दुर्गा पालकी पर सवार होकर पृत्वी लोग पर पधार चुकी है शास्त्रों में वर्नित हैं तथा मान्यताओं के अनुसार अगर शार्दिय नवरात्री पर यदि माता दुर्गा का आगमन उनके वाहन सिंह पर नहीं बलकि पालकी पर होगा तो मान्यता है कि माता दुर्गा का पालकी पर सवार होकर आना बहुत ही शुभ और कल्यानकारी माना जाता है जीवन सुखमय हो जाता है भक्ती का भरपूर लाभ भक्त जनों को मिलता है दिल में सुकून मिलता है माता वैशनों भरपूर आशीरवात देती है दोस्तों इस बार नवरात्री पूरे 9 दिनों तक चलेंगे यानि 9 दिनों तक नवरात्री का पर्व मनाया जाएगा माता वैशनों की पूजा मा शेरावाली की विशेश रूप से पूजा आराधना की जाएगी शार्दिय नवरात्री का महापर्व इस बार 2024 में 3 अक्टूबर दिन गुरुवार से शुरू होकर 11 अक्टूबर दिन शुक्रवार को समाप्त होंगे दोस्तों चलिए अब जानते हैं नवरात्री में कौन-कौन सी सबजी नहीं खाना चाहिए और कौन-कौन सी सबजी खाना चाहिए और कौन सा फल खाने से व्रत तूट जाता है आए जानते हैं नवरात्री में क्या खाएं और क्या नहीं खाएं और क्या पीना चाहिए और कौन सा फल खाना विशेश और शुभकारी माना गया है आज हम आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले कमेंट बॉक्स में अपनी राशी जरूर डाल दीजिएगा यदि हमारे पास आपकी राशी के अनुसार कोई उपाय होगा तो वह आकर हम आपके कमेंट के रिपलाई में बता देंगे ताकि आपको राशी के अनुसार फल प्राप्त हो राशी के अनुसार किया गया कार्य बहुत ही शुभ माना जाता है मैया वैशनो रानी बहुत प्रसन होती है कमेंट में लिखे माता रानी आपका स्वागत है हमारे घर में जै माता रानी एक लाइक जरूर करे वैशनोरानी के लिए एक लायक तो बनता है दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार बताये गए वरत चाहें किसी भी प्रकार के क्यों ना हो उनसे जुड़े नियमों का पालन करना अतियावश्यक माना जाता है क्योंकि जो मन के मुताबिक किया जाए वह संघर्ष नहीं कहलाता कहा जाता है कि मनोकामना को पूर्ण करने के लिए थोड़ा सा संघर्ष यानि कि तपस्या तो करनी ही पड़ती है इसी लिए ऐसी मान्यता है कि वरत को पूर्ण विधिविधान से किया जाना चाहिए तब आपको वृत का पूर्ण लाब फल प्राप्त होता है अथि उत्तम और शीघ्र दीरगायु वरदान प्राप्त होता है आपकी सभी मनों कामनाएं शीघ्र महिया रानी पूर्ण करती हैं ऐसे व्यक्ति को मरने के बाद मातारानी के चरणों में स्थान मिलता है वह सदैव मा की सेवा करता है ऐसा भक्त स्वर्ग लोक में जाता है इसलिए हर शास्त्र यही कहता है कि सच्चे दिल से अगर आपके मन में ईश्वर के प्रतिश्रद्धा हो तो बिन पूजा पाठ के ही सारा फल मिल जाता है और अगर मन में ईश्वर के प्रतिशंका हो तो उस मनुष्य को कई जन्मों तक सुख नहीं मिलता वह नर्क में ही भटकता रहता है। भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने स्वयंग कहा था जो मनुष्य सच्चे हृदय से ईश्वर को पुकारता है तो उसका नाता उस शक्ती से जुड़ जाता है जिसे आपने सच्चे हृदय से पुकारा था। इसलिए भगवान भी कहते हैं कि सच्चे हृदय से ही इश्वर को पुकारो, तो वह आपकी हर मनो कामनाओं को पूर्ण करते हैं। दोस्तों कई लोग ऐसे हैं जो भगवान के सामने घंटो पूजा पाठ करते हैं तथा रोते हैं, फिर भी भगवान उनकी कभी नहीं सुनता। दरसल जब आप सच्चे मन से ईश्वर को पुकारते ही नहीं हैं, तो भला वो आपकी पुकार कैसे सुनेंगे। दोस्तों ये तो थी वो बातें जो भगवान के बीच की हैं। अब हम जानते हैं। नवरात्रों के दौरान क्या नहीं खाना चाहिए? और क्या नहीं पीना चाहिए? और कौन सफल खाने से वरत संपूर्ण और सफल हो जाता है? दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। तो आईए शुरू करते हैं दोस्तों चाहे मर जाना भूल कर भी नवरात्री के दिनों में पानी पूरी कभी मत खाना क्योंकि इस दिन कभी कभी बीच में शुकरवार पढ़ जाता है और शुकरवार को मा संतोशी का वार कहा जाता है। आईए शुकरवार को खटा नहीं खाना चाहिए। शुकरवार के दिन नवरात्रों के दिनों में इस चीज का त्याग करना चाहिए। नवरात्रों में लहसुन, प्याज और खटा फिर चाहे आपने वरत भी नहीं रखा है फिर भी आपको शुकरवार के दिन या अन्य दिनों में लहसुन प्याज नहीं खाना चाहिए। अगर आपका वरत है तो आपको सेब जरूर खाना चाहिए। केला, पपीता, तर्बूज और मीठे अंगूर जरूर खाना चाहिए। इन फलों से वरतधारी को शक्ती मिलती है और वरत संपूर्ण हो जाता है। शास्त्रों में बताया जाता है कि नवरात्रों के दिनों में सीता फल जरूर खाना चाहिए। नवरात्री के दौरान इसे जो भी खाता है उसे दुखों का सामना नहीं करना पड़ता। सीता फल आपको जरूर खाना चाहिए। माता सीता प्रसन्न होती हैं और आशीरवाद देती हैं। दोस्तों नवरात्रों में तेल की तली हुई हरी मिर्च खा सकते हैं लेकिन कम मात्रा में खाना है। वरत के दौरान ज्यादा तीखा नहीं खाना चाहिए। वरत में तीखा खाने से वरत धारी की जो पेट की आंते होती हैं उसमें जखम हो सकते हैं क्योंकि इस दौरान हम वर पूर्जा की भरपूर जरूरत जो होती है, पूरी हो जाती है, आप आलू का पानी पी सकते हैं, रसीले आलू जरूर खाना चाहिए। नवरात्रों में हरा धनिया अवश्य खाए, इससे जो शुगर लेवल होगा, वह कम हो जाएगा। नवरात्रों में रिफाइन का तेल और सरसों का तेल भूल कर भी वरत के दौरान नहीं खाना चाहिए। नहीं तो वरत तूट जाएगा, साथ ही साथ जूस में बर्फ भी नहीं डालना चाहिए। फलों का साधा जूस पीने से वरत सफल होता है। दोस्तों, नवरात्री के दौरान सिंघाडे का आटा या कुटू का आटा खाने से पहले यह देख ले कि आटा पुराना नहीं होना चाहिए। क्योंकि पुराने आटे में कीडे वगैरह पढ़ जाते हैं जिसके कारण आपका वरत तूट सकता है क्योंकि ये छोटे-छोटे कीडे हमें दिखाई नहीं देते और आपके मुह तक पहुँच जाते हैं। आपको ऐसी है जो नवरात्री के दौरान भोजन में शामिल कर सकते हैं। इससे आपको एनरजी मिलेगी और वरत सफल हो जाएगा। दोस्तों नवरात्री के नौ दिन आधी शक्तिमा दुर्गा को समर्पित होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ ऐसी वस्तों हैं जिन्हें नवरात्री के दौरान भूल कर भी मातारानी को अर्पित नहीं करना चाहिए। अगर इन वस्तों को आप गलती से भी मातारानी को अर्पित कर देते हैं तो आपको वरत और पूजन का पूर्ण लाब नहीं होगा। इसलिए मातारानी की कृपा प्राप्त करने के लिए आपको ये जानना अति आवश्यक है कि वो कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो मातारानी के पूजन में भूल कर भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो आईए मा का जयकारा लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जिना आसन मा की चौकी के आगे ही लगाना चाहिए और वहीं पर आपको सोना चाहिए। मंदिर को नवरात्रों के दौरान अकेला नहीं छोड़ा जाता। बहुत ही अशुभ माना जाता है। जरा आप ही सोचिए। माता रानी नौ दिनों के लिए धर्ती पर आकर आपके घर में रहने के लिए आई है। और ऐसे में आप उन्हें अकेला अगर छोड़ते हैं तो माता भी आपको छोड़कर चली जाएंगी। वह कहेंगी इसको मेरी जरूरत नहीं है। वह अकेली पढ़ जाती है। इसलिए माता के पास में ही सोना चाहिए। दोस्तों, नंबर दो, नारियल। हिंदू धर्म में नारियल को सम्रिध्धिधन, श्रद्धा और सम्मान का सूचक माना जाता है। नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है। नारियल को सुख सम्रिध्धि में वृध्धि करने वाला माना जाता है। नारियल का हर मांगलिक कार्य में विशेश महत्व होता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मातारानी के कई मंदिरों में नारियल से बली भी दी जाती है और मातारानी के पूजन में नारियल का इस्तेमाल हम सभी करते हैं। खास कर कलश की स्थापना नारियल रख कर ही की जाती है। माता रानी के पूजन में हम नारियल इस्तिमाल करते समय कुछ गलतियाओं कर बैठते हैं। दोस्तों नारियल कई प्रकार के होते हैं एक हरा दूसरा सुखा जिसके अंदर पानी होता है। जिस नारियल के अंदर पानी होता है। मातारानी के पूजन में सदैव पानी वाला और जटा वाला नारियल ही इस्तेमाल करें, नारियल पूर्ण होना चाहिए, नारियल चटका हुआ या टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि साबुत नारियल ही पूर्ण और पवित्रता का प्रतीक होता है, साबुत नारियल को ही श्रीफल, यानि कि मा लक्ष्मी का फल कहा जाता है। नवरात्री में माताराणी के कलश की स्थापना करते समएं जटा वाला यानि पानी वाला नारियल ही कलश पर स्थापित करना चाहिए। साथ ही ये ध्यान रखना चाहिए कि नारियल को सदैव कलश के उपर लेटा कर रखना चाहिए। घट स्थापना करते समय कभी भी नारियल को खड़ा करके नहीं रखा जाता। नारियल को सदैव लेटा कर कलश के उपर रखा जाता है। साथ ही नारियल को स्थापित करने से पहले आप नारियल को लाल कपड़े में लपेट कर उस पर और फिर लाल चुनरी उड़ा कर आप नारियल को कलश के उपर स्थापित करें। शास्त्रों के अनुसार कलश के उपर जब सही तरीके से नारियल रखा जाता है और सही प्रकार का नारियल रखा जाता है तभी ही व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त होता है। यह भी ध्यान रहे कि महिलाएं मातारानी को नारियल अर्पित तो कर सकती हैं लेकिन कभी भी मातारानी के सामने नारियल को भूल कर भी न तोड़े क्योंकि नारियल बीज रूप होता है और स्त्रियां बीज रूप से ही शिशु को जन्म देती हैं इसलिए कभी भी महिलाओं क नारियल नहीं तोड़ना चाहिए दोस्तों नमबर तीन लॉंग हम सभी मातारानी के पूजन में इस्तिमाल करते हैं लेकिन लॉंग का इस्तिमाल करते समय एक बहुत बड़ी गलती कर बैठते हैं हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि मातारानी को सदैव फूल वाली लॉंग ही अर्पित करना चाहिए जिस लॉंग के उपर फूल नहीं होता या फिर जिस लॉंग के पीछे लकड़ी की डंडी नहीं होती उसको आप मातारानी के पूजन में भूल कर भी इस्तिमाल ना करें फूल वाले लॉंगों को ही पूर्ण माना जाता है और मातारानी की पूजन में कोई भी अपूर्ण वस्तू कोई भी खराब वस्तू या तूटे हुए अक्षत इस्तिमाल नहीं करना चाहिए इसलिए सदैव माता रानी के पूजन में फूल वाली लौंग का ही इस्तिमाल करें दोस्तो नमबर चार तुलसी के पत्ते अर्पित नहीं करने चाहिए मा दुर्गा के पूजन में तुलसी पत्र का इस्तिमाल करना वर्जित माना जाता है तुलसी पत्र के अलावा आवला भी माता रानी को अर्पित नहीं करना चाहिए और दुर्बा भी माता रानी को अर्पित नहीं करना चाहिए दुर्बा भगवान श्री गणेश को अतिप्रिय है नवरात्री में आप भगवान गणेश को दुर्बा अर्पित कर सकते हैं भगवान विश्णुजी को तुलसी के पत्ते अवश्य अर्पित कर सकते हैं लेकिन माता रानी को भूल कर भी तुलसी के पत्ते या दुर्बा अर्पित ना करे माता रानी को सफेद फूल भी अर्पित ना करे माता रानी को सदैव लाल रंग के फूल अर्पित करने चाहिए लाल रंग के फूल माता रानी को अतिप्रिय है खास कर माता को गुढ़हल और कमल के फूल अतिप्रिय है शास्त्रों में बताया जाता है कि घर में मातारानी की दो या तीन मूर्तियां या फोटो नहीं होने चाहिए इस बात का भी आप विशेश ध्यान रखें कि मातारानी के पूजन में कोई भी खंडिक चीज इस्तिमाल ना करें जैसे कि चटका हुआ या तूटा हुआ दीपक या फिर चटका हुआ कोई बरतन साथ ही ये भी ध्यान रहे कि लोहे की और प्लास्टिक के बरतन आप मातारानी के पूजन में इस्तिमाल ना करें क्योंकि प्लास्टिक के चाइनीज बरतन हड्डियों के पाउडर से मिलकर बनते हैं ऐसा ना करें ऐसे बरतनों को मातारानी के पूजन से सदैव दूर रखें मातारानी को जो पुष्प अर्पित कर रहे हैं उन्हें सूंगे नहीं सूंगे हुए फूल या गिरे हुए फूल या फिर मुर्जाय हुए फूल माता को अर्पित ना करें दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिखे जै माता दी जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही कीमती है मैया रानी के लिए एक लाइक तो बनता ही है